Hello friends, welcome to Extra Knowledge for Education. Friends, इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण हिंदी गद्य साहित्य का इतिहास से संबंधित प्रश्न एवं उत्तर के बारे में। कई competitive examination की दृष्टि से और हाई स्कूल इंटर के एग्ज़ाम की दृष्टि से ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि आजकल सभी में हिंदी इतिहास से संबंधित प्रश्न आते हैं, रचनाएं आती हैं। ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों का संग्रह है। आपसे निवेदन है इस वीडियो को अंत तक देखिए और यदि वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक व शेयर कीजिए तथा जो फ्रेंड्स चैनल पर पहली बार आए हैं हमारे चैनल Extra Knowledge For Education को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि जितनी भी वीडियो हम अपलोड करते हैं उन सभी का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए और अधिक से अधिक स्टूडेंट्स को लाभ हो सके। शुरू करते हैं। प्रश्न है, सरस्वती के प्रथम संपादक का नाम है। आपको बताना है कि सरस्वती पत्रिका के प्रथम संपादक का क्या नाम है, तो इसका आंसर है महावीर प्रसाद द्विवेदी। दूसरा प्रश्न है, परीक्षा गुरु के लेखक का नाम है। परीक्षा गुरु एक उपन्यास है, उसके लेखक का नाम आपको बताना है, तो इसका आंसर है श्रीनिवास दास। तीसरा प्रश्न है, हिंदी गद्य साहित्य की प्रथम कहानी का क्या नाम है? हिंदी गद्य साहित्य की प्रथम कहानी, प्रथम कहानी का आपको नाम बताना है। इसका उत्तर है इंदुमती। चौथा प्रश्न है, पतितों के देश में, पतितों के देश में ये रचना है, इसके रचनाकार का नाम बताना है, तो इसका उत्तर है राम वृक्ष बेनीपुरी। पांचवा प्रश्न है, हिंदी साहित्य का इतिहास, हिंदी साहित्य का इतिहास एक रचना है, आपको इसके लेखक का नाम बताना है। इसका उत्तर है आचार्य रामचंद्र शुक्ल। हिंदी साहित्य का इतिहास रचना के रचनाकार का नाम आचार्य रामचंद्र शुक्ल है। स्टूडेंट्स, आपसे निवेदन है, आप जितने भी इन प्रश्नों में से उत्तर जानते हैं आप उनकी काउंटिंग जरूर कीजिए, ताकि आपको पता चल सके आप इनमें से कितने सही कर सकते हैं। और जिस प्रश्न का आंसर आपको पता हो आप उसको कमेंट सेक्शन में लिखिए। अगला प्रश्न है, पृथ्वीपुत्र निबंध संग्रह के लेखक का नाम क्या है? तो इसका आंसर है डॉक्टर वासुदेव शरण अग्रवाल। अगला प्रश्न है, साहित्य सीकर, साहित्य सीकर के रचनाकार का नाम है। इसका उत्तर है आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी। साहित्य सीकर के रचनाकार का नाम आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश सरकार में शिक्षा मंत्री और मुख्यमंत्री को अलंकृत करने वाले साहित्यकार का नाम है।
तो इसका उत्तर है डॉक्टर संपूर्णानंद। डॉक्टर संपूर्णानंद एक ऐसे साहित्यकार हैं जिन्होंने उत्तर प्रदेश सरकार में शिक्षा मंत्री और मुख्यमंत्री के पद को भी अलंकृत किया है। अगला प्रश्न है, संपादन द्वारा संपादन द्वारा लेखों की भाषाई विसंगतियों को दूर करने वाले लेखक का नाम क्या है? इसका उत्तर है आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी। अगला प्रश्न है, सो अजान एक सुजान के लेखक का नाम है। आपको इसके राइटर का नाम बताना है। तो इसका उत्तर है बालकृष्ण भट्ट। सो अजान एक सुजान बालकृष्ण भट्ट की रचना है। अगला प्रश्न है, रिपोर्ताज विधा का आरंभ किस रचना से माना जाता है? रिपोर्ताज विधा का आनंद किस रचना से माना जाता है? तो इसका उत्तर है बंगाल के अकाल। रिपोर्ताज विधा की फर्स्ट रचना का नाम बंगाल के अकाल है। अगला प्रश्न है, नदी के द्वीप, नदी के द्वीप किस विधा की रचना है? आपको इसकी विधा का नाम बताना है। तो ये उपन्यास विधा है। नदी के द्वीप एक उपन्यास विधा की रचना है। अगला प्रश्न है, पवित्रता निबंध के लेखक का क्या नाम है? इसका उत्तर है सरदार पूर्ण सिंह। पवित्रता निबंध के लेखक का नाम सरदार पूर्ण सिंह है। अगला प्रश्न है, कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर का जन्म स्थान कहाँ है? कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर का जन्म स्थान कहाँ है? इसका उत्तर है देवबंद, सहारनपुर, उत्तर प्रदेश। कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर का जन्म सहारनपुर जिले के देवबंद में हुआ। अगला प्रश्न है, अनामदास का पोथा, अनामदास का पोथा किसकी रचना है? इसका उत्तर है डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी। अगला प्रश्न है, केदारनाथ पांडे किस लेखक का वास्तविक नाम है? केदारनाथ पांडे किस लेखक का वास्तविक नाम है? इसका उत्तर राहुल सांकृत्यायन। राहुल सांकृत्यायन का वास्तविक नाम केदारनाथ पांडे है। अगला प्रश्न है, कितनी नावों में कितनी बार, कितनी नावों में कितनी बार काव्य कृति किसकी है? इसका उत्तर है सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय। ये सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय की रचना है, कितनी नावों में कितनी बार। अगला प्रश्न है, मेरी जीवन यात्रा आत्मकथा किसकी है? तो इसका उत्तर है राहुल सांकृत्यायन। ये राहुल सांकृत्यायन की आत्मकथा है मेरी जीवन यात्रा। अगला प्रश्न है, नूतन ब्रह्मचारी के रचनाकार कौन है? इसका उत्तर है बालकृष्ण भट्ट। नूतन ब्रह्मचारी के रचनाकार का नाम बालकृष्ण भट्ट है। अगला प्रश्न है, श्री चंद्रावती नामक नाटक के लेखक हैं। आपको बताना है श्री चंद्रावती के लेखक कौन है। इसका उत्तर है भारतेंदु हरिश्चंद्र। ये भारतेंदु हरिश्चंद्र की रचना है और ये नाटक विधा की रचना है। अगला प्रश्न है, चारुचंद्र लेख, की विधा का नाम है? तो इसका उत्तर है कहानी। चारुचंद्र लेख एक कहानी विधा की रचना का नाम है। अगला प्रश्न है, हंस पत्र, हंस पत्र के संपादक का क्या नाम है? इसका उत्तर है मुंशी प्रेमचंद। अगला प्रश्न है, ग्यारह वर्ष का समय, ग्यारह वर्ष का समय के रचनाकार कौन है? इसका उत्तर है आचार्य रामचंद्र शुक्ल। अगला प्रश्न है, सच्ची वीरता, कन्यादान और पवित्रता निबंध के लेखक कौन है? ये तीनों निबंध हैं, आपको इसके लेखक का नाम बताना है। तो इसका उत्तर है सरदार पूर्ण सिंह, सरदार पूर्ण सिंह। अगला प्रश्न है, रसाज्ञ रंजन, रसाज्ञ रंजन कृति के लेखक कौन है? इसका उत्तर है महावीर प्रसाद द्विवेदी। अगला प्रश्न है, पैरों में पंख बांधकर, पैरों में पंख बांधकर यात्रा वृत्तांत कृति किसकी है? इसका उत्तर है राम वृक्ष बेनीपुरी। ये राम वृक्ष बेनीपुरी की रचना है पैरों में पंख बांधकर, और ये एक यात्रा वृत्तांत है। अगला प्रश्न है सत्ताईसवां, वसुधा मासिक पत्रिका का संपादन किसने किया था? इसका उत्तर है हरिशंकर परसाई। अगला प्रश्न है, चिद्विलास के रचनाकार कौन है? चिद्विलास के रचनाकार का नाम है डॉक्टर संपूर्णानंद। अगला प्रश्न है, राहुल सांकृत्यायन का जन्म स्थान कहाँ है? तो राहुल सांकृत्यायन का जन्म स्थान पंदाहा गांव, जिला आजमगढ़, उत्तर प्रदेश है। तीसरा प्रश्न है, गद्य विधा की संख्या कितनी है? गद्य में विधाओं की संख्या कितनी है? इसका उत्तर है पंद्रह। अगला प्रश्न है, मुद्रा राक्षस नाटक के रचनाकार कौन है? मुद्रा राक्षस एक नाटक है, इसके रचनाकार का नाम बताना है। तो इसका उत्तर भारतेंदु हरिश्चंद्र। मुद्रा राक्षस नाटक जो है ये भारतेंदु हरिश्चंद्र द्वारा लिखा हुआ है। अगला प्रश्न है, बोलगा से गंगा, बोलगा से गंगा कहानी, ये कहानी है, कहानी संग्रह है ये, इसके लेखक का नाम आपको बताना है। इसका उत्तर राहुल सांकृत्यायन। बोलगा से गंगा कहानी संग्रह के लेखक का नाम राहुल सांकृत्यायन है। अगला प्रश्न है, भाग्यवती उपन्यास के लेखक हैं। भाग्यवती एक उपन्यास है, इसके लेखक का नाम है श्रद्धा राम फुल्लोरी, श्रद्धा राम फुल्लोरी। अगला प्रश्न है, चंद्रकांता संतति, चंद्रकांता संतति रचना किस युग की है? इसके युग का नाम बताना है। तो इस ये जो है द्विवेदी युग की रचना है। चंद्रकांता संतति ये द्विवेदी युग की रचना है। चौंतीसवां प्रश्न है, आधुनिक काल की प्रारंभिक डायरी, आधुनिक काल की प्रारंभिक डायरी के लेखक कौन है? इसका उत्तर है शमशेर बहादुर सिंह। आधुनिक युग की प्रथम डायरी के लेखक का नाम शमशेर बहादुर सिंह है। अगला प्रश्न है, शेखर एक जीवनी, शेखर एक जीवनी के लेखक हैं। इसका उत्तर है सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय जी।
शेखर एक जीवनी के लेखक का नाम सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय जी है। अगला प्रश्न है, आनंद कादम्बनी के संपादक हैं। को बताना है कि आनंद कादम्बनी के संपादक कौन है। इसका उत्तर है बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन। आनंद कादम्बनी के संपादक का नाम बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन है। अगला प्रश्न है, जलियांवाला हत्याकांड किस सन में हुआ? तो जलियांवाला हत्याकांड बहुत ही दुखद घटना थी। ये जो है सन 1919 ईस्वी में जलियांवाला हत्याकांड हुआ था। अगला प्रश्न है, सरदार पूर्ण सिंह किस युग के लेखक हैं? आपको बताना है सरदार पूर्ण सिंह किस युग के लेखक हैं। इसका उत्तर है द्विवेदी युग के। सरदार पूर्ण सिंह द्विवेदी युग के बहुत ही प्रमुख, बहुत ही प्रसिद्ध लेखक हैं। अगला प्रश्न है, पाणिनिकालीन, पाणिनिकालीन भारत के लेखक कौन है? इसका उत्तर वासुदेव शरण अग्रवाल। ये वासुदेव शरण अग्रवाल की रचना है पाणिनिकालीन भारत। अगला प्रश्न है, वारिस, वारिस कहानी संग्रह के लेखक हैं। इसका उत्तर है मोहन राकेश। वारिस कहानी मोहन राकेश द्वारा लिखित है। अगला प्रश्न है, भारत के मौलिक एकता निबंध संग्रह के लेखक हैं। भारत के मौलिक एकता निबंध संग्रह के लेखक का नाम आपको बताना है। इसका उत्तर है वासुदेव शरण अग्रवाल। वासुदेव शरण अग्रवाल। अगला प्रश्न है, साहित्य और समाज, साहित्य और समाज ये निबंध है, इसके लेखक का नाम बताना है। इसका उत्तर है प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी। साहित्य और समाज निबंध के लेखक का नाम प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी है। अगला प्रश्न है, भाषा और आधुनिकता, भाषा और आधुनिकता निबंध के रचनाकार का नाम प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी है। अगला प्रश्न है, कुटज किसकी रचना है? कुटज के रचनाकार का नाम है हजारी प्रसाद द्विवेदी। अगला प्रश्न है, रानी नागमती की कहानी, रानी नागमती कहानी के रचनाकार का नाम है हरिशंकर परसाई। ये हरिशंकर परसाई की रचना है रानी नागमती की कहानी। अगला प्रश्न है छियालीसवां, हिंदी साहित्य की भूमिका, हिंदी साहित्य का आदिकाल और हिंदी साहित्य, तीन रचनाएं हैं। हिंदी साहित्य की भूमिका, हिंदी साहित्य का आदिकाल और हिंदी साहित्य के रचनाकार कौन है? इसका उत्तर है डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी। ये सभी हजारी प्रसाद द्विवेदी की रचना है। अगला प्रश्न है, वागधारा के रचनाकार कौन है? वागधारा के रचनाकार का नाम वासुदेव शरण अग्रवाल है। अगला प्रश्न है, दीप जले शंख बजे, दीप जले शंख बजे किस विधा की रचना है? इसकी विधा का नाम बताना है, तो एक संस्मरण विधा की रचना है। अगला प्रश्न है, आलोचनात्मक कृति कालिदास की लालित्य योजना, कालिदास की लालित्य योजना के लेखक हैं। इसका उत्तर है डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी। अगला प्रश्न है, पुनर्वा पुनर्वा कृति किस विधा की है? आपको पुनर्वा विधा की कृति का नाम बताना है, तो ये एक उपन्यास विधा की रचना है। तब की बात और थी, तब की बात और थी के रचनाकार कौन है? हरिशंकर परसाई इसका उत्तर है। तब की बात और थी इसके रचनाकार का नाम हरिशंकर परसाई है। माधव विलास, माधव विलास के लेखक कौन है? इसका उत्तर है लल्लू लाल। माधव विलास लल्लू लाल की रचना है। अगला प्रश्न है वर्ण रत्नाकर, वर्ण रत्नाकर के रचनाकार कौन है? ज्योतिरीश्वर। अगला प्रश्न है लक्ष्मीपुरा, लक्ष्मीपुरा के लेखक हैं। इसका उत्तर है शिवदान सिंह चौहान। लक्ष्मीपुरा शिवदान सिंह चौहान की रचना है। अगला प्रश्न है क्या भूलूं क्या याद करूं, क्या भूलूं क्या याद करूं ये किस विधा की रचना है? इसकी विधा का नाम बताना है, तो ये आत्मकथा विधा की रचना है। अगला प्रश्न है नासिकेतोपाख्यान, नासिकेतोपाख्यान के लेखक कौन है? इसका उत्तर है सदल मिश्र। नासिकेतोपाख्यान ये आदिकाल की रचना है और इसके राइटर का नाम, इसके लेखक का नाम सदल मिश्र है। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हमने ये छप्पन प्रश्न डिस्कस किए। मुझे विश्वास है ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और यदि ये वीडियो आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक पे शेयर कीजिए तथा जो फ्रेंड्स चैनल पर पहली बार आए हैं हमारे चैनल Extra Knowledge For Education को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि जितने भी हम वीडियो अपलोड करते हैं उन सभी का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और अधिक से अधिक स्टूडेंट्स को लाभ हो सके। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching this video. Thank you very much all of you. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। और यदि आप इस वीडियो का पीडीएफ डाउनलोड करके देखना चाहते हैं तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप उसको डाउनलोड करके कभी भी देख सकते हैं। धन्यवाद।